नमस्कार दोस्तों, एस के टेक्निकल में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे ro लगाने के बारे में, ro कैसे लगाया जाता है। दोस्तों सबसे पहले हमें ro का जो स्टैंड है वो हमें फिक्स करना है, ro के जो दो पेच है वो हमें लगाने हैं। तो इसके लिए दोस्तों हमें दो निशान लगाने हैं। दो निशान लगाने के बाद हमें इसमें ड्रिल हैमर की मदद से सुराख करने पड़ेंगे। तो निशानदेही सबसे ज़रूरी है, निशानदेही अच्छे से होनी चाहिए। दोनों तरफ से इसको पूरी पैमाइश करने के बाद ro के पीछे का हिस्सा जो देख रहे हो आप, इसमें अच्छे तरीके से हमें निशान नाप के ही लगाना है। तो दोस्तों हैमर ड्रिल की मदद से हम इसमें सुराख करेंगे। सुराख इतने करेंगे ताकि ज़्यादा सुराख ना हो और ताकि ये लूज़ ना हो। दोस्तों ध्यान देने वाली बात एक और ये है कि इसके पीछे कोई पाइप ना हो, किसी भी तरह की पानी की, गैस की या किसी भी प्रकार की पानी की पाइप या और भी कोई पाइप इसमें ना हो, ये हमें ध्यान देना है पहले। दोस्तों इसके बाद जो प्रोसेस है वो हम इसमें पीवीसी गिट्टी लगाएंगे। नॉर्मल जो प्लास्टिक की गिट्टियाँ आती है वो लगा देंगे और उसको लगाने के बाद हमें दोनों तरफ से जो लगाने के बाद इसमें जो स्क्रू है वो लगाएंगे। और स्क्रू दोस्तों देखिए, ये जो स्क्रू है ये स्पेशल टाइप के होते हैं, जो नॉर्मल ब्लैक पेच होते हैं वो नहीं होते। ये जो वुडन पेच होते हैं जो लकड़ी में काम आते हैं वो वाले पेच हैं और इन पेच में काफ़ी मजबूती बनी रहती है ro लगाने के दौरान। तो दोस्तों यही इसी प्रकार के पेच जो है वो आप हमेशा यूज़ कीजिए ताकि ro जो है वो पूरे अच्छी तरह से हमारा लटका रहे, गिरे ना। तो दोस्तों इनको भी हमें स्क्रू की मदद से टाइट करना है ताकि काफ़ी मजबूती मिलती रहे इनको। और दोस्तों पेच हमने स्क्रू हमने लगा दिए हैं। अभी हमें ro फिट करना है। ro का जो स्टैंड है वो लग चुका है, ro हमें अभी लगाना है। और देखिए दोस्तों ro हम लगा रहे हैं और अच्छी तरह से पूरी संतुष्टि होने तक इसको हमें अच्छे से देखना है, परखना है, जांचना है। ऊपर नीचे दाएं बाएं से हमें देखना है कि स्क्रू में ro अच्छी तरह फिट हुआ है या नहीं है। क्योंकि दोस्तों कई बार मिस्त्री क्या करते हैं, टेक्नीशियन क्या करते हैं, इसको जल्दबाजी में एक पेज पे ही लगा के चले जाते हैं, बाद में हादसा होने का खतरा बना रहता है। दोस्तों ये है बाउल। इस बाउल को हमें लगाने के लिए सेम प्रोसेस करनी है। दोस्तों इसे हम देसी भाषा में फ़िल्टर भी कहते हैं। उसमें इन और आउट की दो पॉइंट दिए होते हैं। दोस्तों इसमें बाउल में जो इन पॉइंट है उसमें फ्रेश पानी आएगा और आउट पॉइंट में जो फिल्टर होकर पानी जाएगा, ro में जो जाएगा वो पाइप लगेगी। दोस्तों सेम प्रोसेस है, रखने है और गिट्टियाँ लगानी है। दोस्तों चीज़ वही सेम यहाँ ध्यान देनी है, कोई कोई भी पानी की, गैस की, किसी भी प्रकार की पाइप आगे दीवार में ना हो, उसका हमें स्पेशल ख़ास तौर पर ध्यान देना है। सेम प्रोसेस है दोस्तों, गिट्टियाँ लगानी है और दो स्क्रू लगाने हैं उसको हैंग करने के लिए।
देखिए दोस्तों, हमें ये प्रोसेस लगभग कंप्लीट कर दी है और अभी हमें बाउल लगाना है। बाउल हम अभी लगा देंगे स्क्रू की मदद से और अच्छे से स्क्रूज में लगा देंगे ताकि गिरने का खतरा ना हो। देखिए दोस्तों, जैसा हम कर रहे हैं, जैसा हमारा टेक्नीशियन कर रहा है, सेम स्क्रू की मदद से, स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे हमें टाइट करना है। ठोकना नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि ठोकने से जो मजबूती मिलती है वो कम मिलती है और स्क्रू को टाइट करने से जो मजबूती मिलती है वो ज़्यादा मिलती है। ठीक है दोस्तों, देखिए अभी हमने बाउल के जो कनेक्शन है, बाउल में से जो आउट लिखा हुआ था जहाँ पे, वहाँ पे एक पाइप लगा दी है और वो ro के साथ कनेक्ट कर दी है। जो ro में इन का पॉइंट होता है वहाँ पे, और जो बारो आ, ये बाउल का आउट का पॉइंट होता है उसमें से पाइप लेके ro के इन वाली साइड में हमने लगा दिया है। दोस्तों अब बाउल के एक साइड वाला हिस्सा खाली रह गया है, उसमें हमें फ्रेश पानी देना है, फ्रेश पानी के कनेक्शन करने हैं। देखिए दोस्तों, हमने एक पाइप का टुकड़ा ले लिया है जो नई पाइप है, और उस नई पाइप के टुकड़े को हमें बाउल के इन वाली साइड में लगाना है। अच्छी तरह आगे प्रेस कर देना है ताकि ये जो लीकेज का खतरा है वो किसी भी प्रकार का ना रहे। और जो इन वाली साइड है उसमें से हमने पाइप लेके जो टैब के पास में हमने एक छोटा टैब लगा दिया है ro के कनेक्शन के लिए, ro को वाटर सप्लाई देने के लिए, उसमें हम इसको फिट कर देंगे। प्रोसेस सेम है, हमें धीरे से उसमें लगा के और उसमें पुश कर देना है। ज़्यादा उसमें कुछ दिक्कत वाली बात है नहीं, जैसे कि हमने कर दिया है सेम प्रोसेस अभी करनी है। पाइपिंग को थोड़ा सा सेट कर देना है और इसकी वाट जो पावर सप्लाई है उसको हम अभी आपको बताएंगे कैसे हमें इसको देना है और कैसे इसको हमें आगे पूरा कंप्लीट करके आपको दिखाएंगे। पाइपिंग जो है पानी की ro की, उसको हमें अच्छी तरह सेट कर देना है ताकि बीच में ना आए और किसी भी प्रकार की बाधा उत्पन्न ना हो। दोस्तों हमने वाटर जो है वो वाटर सप्लाई इसकी ऑन कर दी है, वाटर सप्लाई ऑन कर दी है, लेकिन दोस्तों पानी अभी भी इसके अंदर जाएगा नहीं, बाउल के अंदर जाएगा लेकिन ro अपनी तरफ नहीं खींच पाएगा। ये क्यों नहीं खींच पाएगा, इसकी भी एक वजह है। इसकी वजह यह है कि इसको हमने अभी तक पावर सप्लाई नहीं दी थी, लेकिन अभी हमने इसकी प्रॉपर फिटिंग पावर की कर दी है और इस बोर्ड से हमने पावर सप्लाई उठा के ro तक पहुंचा दी है। तो जैसे ही दोस्तों हमने ऑन किया है, ऑन करने के बाद ये जो पानी है ro में पानी जाना स्टार्ट हो गया है।